Hello everyone, welcome back. तो देखो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं recrystallization के बारे में। Recrystallization क्या होता है और इसमें जो वेरियस स्टेप्स इन्वॉल्व है वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो देखो recrystallization एक टेक्निक है, प्योरिफिकेशन टेक्निक है ये, ठीक है। To purify the impure solid हम यूज़ करते हैं recrystallization, ठीक है। तो स्टेप्स यहाँ पर देख लेते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, जो आपके पास सॉल्वेंट है उसे हम हीट अप करेंगे, ठीक है। एक बीकर लिया, उसमें हीट अप कर लिया आपने सॉल्वेंट। स्टेप टू में हम करते हैं कि जो इम्प्योर सॉलिड है which is to be purified by this technique, उसे हम क्या करेंगे, उसे अनदर बीकर मिलेंगे। अब जो आपने स्टेप वन में हीट अप किया था सॉल्वेंट, तो उस हॉट सॉल्वेंट को हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाएँगे और इस सॉलिड को इस सॉल्वेंट में डिसॉल्व करेंगे। और एक बात यहाँ पर आपको ध्यान रखने वाली ये है कि आपको ये सॉल्वेंट, इस सॉल्वेंट का आपने मिनिमम पॉसिबल वॉल्यूम यूज़ करना है, ठीक है। जितना हो सके उतना कम वॉल्यूम आपने यहाँ पर यूज़ करना है, because अगर आपने यहाँ पर ज़्यादा सॉल्वेंट यूज़ कर दिया तो फाइनली जो आपकी यील्ड आएगी वो बहुत ही पुअर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ करनी है कि मिनिमम वॉल्यूम यूज़ करना है इसका टू डिसॉल्व द सॉलिड। साथ ही क्या करना है, हीट अप करना है, हीट करना है सो that ये, अ, जो सॉलिड है वो क्या हो जाए, डिसॉल्व हो जाए। तो स्टेप थ्री में क्या मिला आपको, डिसॉल्व्ड सॉलिड मिल गया इन द सॉल्वेंट। तो यहाँ पर क्या मिला आपको, सॉल्यूशन मिल गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, सिंस आपने इसे हीट अप किया है तो इसका टेम्परेचर हाई होगा, तो स्टेप फोर में आप क्या करोगे, इसे थोड़ा कूल डाउन करने दोगे, ठीक है। कूल डाउन करवाओगे to the room temperature, so that जितना ये गर्म था उसके बाद ये थोड़ा सा रूम टेम्परेचर में नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए, ठीक है। तो स्टेप फोर में ये हो गया। After, uh, coming at the room temperature आप क्या करोगे, इस बीकर को प्लेस कर दोगे इनटू अ आइस बाथ, ठीक है। आइस बाथ में आप इसे बीकर को रख लोगे और जैसे ही आप कूल करोगे आइस बाथ में तो ऑब्वियसली टेम्परेचर और डाउन हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर क्रिस्टल्स नज़र आएँगे। और ये क्रिस्टल्स क्या होंगे, प्योर क्रिस्टल्स होंगे, उसी सॉलिड के प्योर क्रिस्टल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। और जो इम्प्योरिटी थी इस, अ, इम्प्योर सॉलिड में वो कहाँ गई, वो सॉल्वेंट के साथ पीछे रह जाती है। अब नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, इसे फिल्टर आउट करोगे, ठीक है। एक, अ, फिल्टर पेपर लोगे, उसमें क्या करोगे, आप इसको पोर करे, करोगे और नीचे आपके पास सॉल्वेंट आएगा जिसमें क्या होगा, इम्प्योरिटीज़ अपने साथ ले जाएगा वो सॉल्वेंट, और ऊपर फिल्टर पेपर पे आपके पास मिल जाएँगे प्योर क्रिस्टल्स, ठीक है। तो इस तरह से होता है recrystallization. और एक बात, अगर आपने इसकी अच्छी यील्ड चाहिए तो आपको क्या करना होगा, एक तो यहाँ पर आपको कूल करना पड़ेगा आइस बाथ में, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है कि आइस बाथ में आप कूल करो सो that आपको अच्छी यील्ड मिलेगी, ठीक है। और साथ ही साथ आपको बहुत minimum amount of solvent use करना है to dissolve the impure solid, ठीक है। तो ये था प्रोसेस ऑफ recrystallization. तो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much, bye bye.